का स्वागत है। आप देख रहे हैं किसानों का, बेरोजगारों, युवाओं का मन पसंदीदा चैनल। इसमें हम किसानों के लिए एक प्रेरणादायक स्रोत लेकर आए हैं, एक किसान की कहानी जिसने सत्य साबित कर दिया है अपने परिश्रम और मेहनत के द्वारा, और हमको एक प्रेरणा दिया है कि परिश्रम से कुछ भी संभव है। जी हाँ दोस्तों, यदि ज़मीन का जल स्तर लगातार घटता जाए और ज़मीन बंजर होने की स्थिति में आ जाए तो आप कल्पना कर सकते हैं कि किसानों पर क्या बीतेगी। ऐसे ही हुआ हरियाणा में। वहाँ पे लगातार गिरते जल स्तर के कारण भूमि बंजर होती जा रही थी और कृषि उत्पादन भी लगातार गिर रहा था। ऐसे में किसानों के लिए कोई रास्ता सूझ नहीं रहा था, दिख नहीं रहा था। ऐसे में एक किसान गुजरात का कृषि मॉडल, भिवानी के एक किसान ने गुजरात के कृषि मॉडल को अपनाया। गुजरात के भरूच से उन्होंने एक बेर का पौधा अपने गांव में ले ले आकर इसकी खेती शुरू की और बात बन गई। देखते ही देखते ही पूरे एरिया और क्षेत्र के किसानों ने इसकी खेती शुरू कर दी। आइए दोस्तों बताते हैं कि किसकी खेती इन्होंने किया। एप्पल बेर को खेती की शुरुआत करने वाले महिपाल सिंह श्योराण कहते हैं कि उन्होंने साढ़े चौदह एकड़ में इसकी खेती की शुरुआत की और तमाम परेशानियों के बावजूद रासायनिकों का प्रयोग, किसी प्रकार के रसायन का प्रयोग वे नहीं करते हैं और जैविक खेती से लाखों की इनकम कर रहे हैं। तो आइए हम आपको समझाते हैं कि इनका खेती किस प्रकार से करते हैं। एप्पल बेर आप देख सकते हैं, एप्पल बेर जो कि काफ़ी मीठा होता है और बेर के और एप्पल के आकार का होता है। इसकी खेती करके उन्होंने पूरे अपने गांव की तस्वीर बदल दी। एप्पल बेर सामान्य किस्म से दो से ढाई गुना ज़्यादा वजन का होता है। इसकी गुठली का वजन नाम मात्र का होता है। एप्पल बेर इसलिए भी कहा जाता है इसकी गुठली सेब के बीज के मात्र की आकार की होती है। और ऐसे समझे मुनाफे का गणित, इनको किस प्रकार से फायदा हुआ। दोस्तों, महिपाल सिंह ने कुल चार एकड़ में एप्पल बेर लगाया और एक हजार पेड़ लगाए और प्रति पेड़ एक सौ पचास रुपये का खर्च आया। पौधे मंगाने से लगाने तक का इनका डेढ़ लाख रुपए का खर्च आया और इतना ही खर्च ये रख रखाव पे उसकी देख रेख में मानते हैं। कुल तीन लाख रुपए का खर्च हुआ और एक पेड़ से महिपाल सिंह के मुताबिक तीस किलोग्राम बेर उत्पादन होता है। इस तरह एक हजार पेड़ से इन्होंने तीस हजार किलोग्राम बेर का उत्पादन किया और मार्केट रेट के अनुसार पचास रुपये प्रति किलो इन्होंने इसको बेचा। इस प्रकार तीस हजार किलोग्राम बेर से कुल इनको पंद्रह लाख रुपए की आमदनी हुई। और सबसे बड़ी बात, तीन लाख रुपए यदि खर्च काट दें तो बारह लाख रुपए आमदनी हो गई। इससे एक लाभ यह है कि एक ही पेड़ से कई साल तक फसल उत्पादन होता है और अपनी फसल को ये स्थानीय बाजार में ले जाकर बेच देते हैं और पूरे एरिया की तकदीर आज बदल चुकी है दोस्तों। तो ये था एक किसान का प्रयास और परिश्रम जिसने पूरे क्षेत्र को, किसानों को समृद्ध कर दिया। तो हमको एक प्रेरणा मिलती है कि कितनी भी कठिन और विषम परिस्थितियां क्यों न हो, हम अपने परिश्रम के द्वारा कुछ भी संभव कर सकते हैं, नई नई जानकारियों के द्वारा, तकनीकियों के द्वारा। तो हमसे जुड़े रहिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए। एप्पल बेर और थाई अमरूद की खेती से महिपाल सिंह जी ने अपने क्षेत्र को बदल डाला। आइए, अगर हमारे पास भी समस्याएं हैं तो मिलजुल कर इसका प्रयास करें। आपसे एक बार पुनः निवेदन, यदि वीडियो आपको पसंद आया है तो प्लीज़ लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद। नमस्कार, आपका दिन शुभ।